हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel best education centre में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं दसवीं क्लास के साइंस के चैप्टर सिक्स जैव प्रक्रम के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उसके आंसर्स। और ये दोस्तों इसका Part-4 होगा, क्योंकि हमने इससे पहले Part-2 में, Part-3 में और Part-1 में बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़े थे, जिसमें मानव श्वसन तंत्र के बारे में था, इसके अलावा मानव पाचन तंत्र के बारे में था। तो आज हम पढ़ने वाले मानव में संवहन या वहन या फिर परिवहन कह सकते हो, या ये कुल मिलाकर कह सकते हो कि मानव में हृदय के बारे में जितने भी क्वेश्चन है वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर करने वाले हैं। कौन-कौन से क्वेश्चन का आंसर करने वाले हैं, चलिए देखते हैं एक बार। दोस्तों हम पहला प्रश्न पढ़ेंगे, मानव संवहन तंत्र किसे कहते हैं, मानव संवहन तंत्र के मुख्य घटकों के बारे में लिखें, ठीक है। इसके बाद रक्त या रुधिर किसे कहते हैं, ठीक है, रक्त या रुधिर किसे कहते हैं और इसमें कौन-कौन से अवयव पाए जाते हैं, इनके बारे में हमें लिखना है, इसका कार्य भी, रक्त का कार्य भी लिखना है, ठीक है। और उसके बाद हम प्रश्न पढ़ेंगे dhamni aur shira में क्या अंतर है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, एग्जाम में हमेशा आता है। चौथा प्रश्न है हृदय क्या है, मानव हृदय का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाए। पांचवा प्रश्न पढ़ेंगे रक्तदाब क्या होता है, एक सामान्य व्यक्ति में रक्तदाब का मान कितना होना चाहिए, ठीक है, रक्तदाब को मापने वाला यंत्र क्या होता है, ये सारे हम इस क्वेश्चन में पढ़ने वाले हैं। छठा प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मनुष्य में दोहरे प-, रक्त परिसंचरण क्या होता है, इसके बारे में हमें व्याख्या करना है, ठीक है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। सातवां है लसिका किसे कहते हैं। आठवां प्रश्न padpo me parivahan किसके द्वारा होता है और jailam aur floyam में क्या अंतर है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, jailam aur floyam, ठीक है। इसके बाद नौवां प्रश्न पढ़ेंगे कि स्तनधारी और पक्षियों में ऑक्सीजनित तथा बी ऑक्सीजनित रुधिर को अलग करना क्यों आवश्यक होता है, ठीक है। तो ये सारे प्रश्न दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए वन बाय वन करके सारे प्रश्नों के आंसर करते हैं बिल्कुल आसान सा तरीके से, ठीक है। तो चलिए पहला प्रश्न पढ़ते हैं। पहला प्रश्न है कि मानव संवहन तंत्र किसे कहते हैं, मानव संवहन तंत्र के मुख्य अवयवों के बारे में लिखें। तो दोस्तों मनुष्य में भोजन, ऑक्सीजन और अन्य आवश्यक पदार्थों की निरंतर आपूर्ति करने वाले तंत्र को क्या कहते हैं, मानव संवहन तंत्र, ठीक है। मनुष्यों में जो भोजन होता है, ऑक्सीजन होता है या अन्य आवश्यक पदार्थ का निरंतर शरीर के कोशिकाओं तक यानी शरीर के विभिन्न अंगों तक, ठीक है, आपूर्ति करना, पहुंचाना, परिवहन करना, ठीक है। संवहन का मतलब परिवहन होता है, ढोना, ले जाना, ठीक है। तो ये पूरा कंप्लीट तंत्र मिलाकर क्या कहलाता है, मानव संवहन तंत्र, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। अब देखो दोस्तों मानव संवहन तंत्र के मुख्य अवयव कौन से होते हैं। पहला होता है हृदय। हृदय क्या होता है कि यह रुधिर को एक पंप की तरह शरीर के विभिन्न भागों में भेजने का कार्य करता है। हृदय जो होता है ना हमारा हार्ट, ठीक है, वो क्या करता है कि हृदय के द्वारा जो रक्त है पंपिंग करके शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाया जाता है, क्योंकि रक्त के साथ ऑक्सीजन भी प्रवाह होता है, ठीक है। और ऑक्सीजन क्या करता है कि वहाँ पर कोशिका में मौजूद ग्लूकोज का दहन करके हमें ऊर्जा देता है, ठीक है। तो हृदय का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। उसके बाद दूसरा है धमनी, ठीक है, तीसरा है शिरा और चौथा रक्त। धमनी क्या होता है कि यह शुद्ध रक्त को बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। यह शुद्ध रक्त को हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाता है। शुद्ध रक्त मतलब ऑक्सीजन के साथ मिला हुआ रक्त, ठीक है, उसको क्या करता है कि हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाता है, जबकि शिरा क्या होता है, अशुद्ध रक्त को शरीर के विभिन्न अंगों से हृदय तक लाने का कार्य करता है। अशुद्ध रक्त का मतलब इसमें ऑक्सीजन नहीं होता, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड मिला होता है, ठीक है, और शुद्ध होता है जिसमें ऑक्सीजन मिला होता है, ठीक है। तो धमनी का काम होता है हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाना, और शिरा का काम होता है कि शरीर के विभिन्न अंगों से अशुद्ध रक्त को हृदय तक लाना। समझ गए इतना। और चौथा रक्त, तो रक्त बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यह ऑक्सीजन के संवहन, शरीर को रोगों की सुरक्षा इत्यादि प्रदान करने में सहायता करता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये मानव संवहन तंत्र के मुख्य अवयव हो गए। अगला प्रश्न है कि रक्त या रुधिर किसे कहते हैं, ठीक है, और इसके विभिन्न अवयव को लिखे और रक्त का क्या कार्य होता है ये भी हमें बताना है, ठीक है। तो दोस्तों रक्त क्या होता है, एक संयोजी ऊतक है। आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा कि रक्त क्या होता है, एक संयोजी ऊतक होता है। इसके द्वारा शरीर के भीतर एक स्थान से दूसरे स्थान तक पदार्थों का संवहन होता है। रक्त के द्वारा ही क्या होता है कि शरीर के भीतर एक स्थान से दूसरे स्थान तक पदार्थ, चाहे ऑक्सीजन हो या कोई भी पदार्थ हो, उसका क्या होता है, संवहन होता है, ठीक है। और इसका रंग जो है हीमोग्लोबिन के कारण लाल होता है, है ना, ये तो आप सबको मालूम होगा। अब रक्त में देखो दो प्रकार के अवयव पाए जाते हैं, एक ठोस अवयव होते हैं जिसमें रुधिर कणिकाएँ आती हैं, और एक होता है द्रव्यीय अवयव जिसको हम प्लाज्मा भी कहते हैं, ठीक है। तो दो प्रकार के अवयव होते हैं, ठोस अवयव और द्रव्यीय अवयव, ठीक है। अब देखो दोस्तों ठोस अवयव में क्या होता है, रुधिर कणिकाएँ होती है या फिर इसको रक्त कोशिकाएं भी कहती है। तीन प्रकार की होती है। पहला होता है आरबीसी जिसको लाल रक्त कणिकाएं यानी कि रेड ब्लड सेल्स कहते हैं। दूसरा होता है श्वेत रक्त कणिकाएं, यहाँ पे तो आएगा, ठीक है, श्वेत रक्त कणिकाएं यानी डब्ल्यूबीसी, ठीक है, जिसको वाइट ब्लड सेल्स कहते हैं। और तीसरा होता है प्लेटलेट्स, ठीक है, जो हम अभी आगे पढ़ेंगे। तो दोस्तों आरबीसी के बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं कि इसे इरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं, ठीक है, आरबीसी को इरिथ्रोसाइट्स कहते हैं। इसमें हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन वर्णक उपस्थित रहता है जिसके कारण इसका रंग क्या होता है, लाल होता है, ठीक है। और यह ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का संवहन करता है, ठीक है। मानव के प्रति माइक्रोलीटर रक्त में यानी कि एक माइक्रोलीटर में आरबीसी की संख्या कितनी होती है, पाँच से लेकर पाँच दशमलव पाँच मिलियन तक होती है, ठीक है। पाँच से लेकर साढ़े पाँच मिलियन के बीच में आरबीसी की संख्या होती है। कितने में, मात्र एक माइक्रोलीटर रक्त में, ठीक है। और डब्ल्यूबीसी के बारे में देखते हैं कि इसको क्या कहते हैं, ल्यूकोसाइट्स, ठीक है, इसको ल्यूकोसाइट्स भी कहा जाता है। इस आरबीसी को इरिथ्रोसाइट्स और डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है। यह रंगहीन होता है, क्यों होता है, क्योंकि इसमें तो हीमोग्लोबिन पाया नहीं जाता है ना, क्योंकि इसमें हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता है। ये शरीर के रोग प्रतिरक्षा तंत्र का निर्माण करता है, ठीक है, यानी कि शरीर में जो हानिकारक जीवाणु विषाणु अगर प्रवेश करते हैं तो इसको मार डालने में सहायता करता है, ठीक है। और ये प्रति माइक्रोलीटर रक्त में इसकी संख्या 6000 से 10000 के बीच में होती है। इसकी संख्या जो होती है बहुत कम होती है, ठीक है, आरबीसी की संख्या ज़्यादा होती है।
और ठोस अवयव में जो तीसरा है वो क्या होता है, प्लेटलेट्स, ठीक है। तीसरा होता है प्लेटलेट्स, जिसको रक्त पट्टिकाणु भी कहा जाता है, या इसे बिंबाणु या थ्रोम्बोसाइट्स, ठीक है। देखो ये तीनों को ध्यान रखना कि आरबीसी को इरिथ्रोसाइट्स, डब्ल्यूबीसी को लिकोसाइट्स और इसको हम क्या कहेंगे, थ्रोम्बोसाइट्स, ठीक है। प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट्स भी कहते हैं। ये रक्त को थक्का बनाने में सहायक होता है। कई बार होता है कि हमारे हाथ पैर या कहीं भी कट जाता है या फिर छिल जाता है तो रक्त निकलता है, लेकिन थोड़ी देर बाद क्या होता है, जम जाता है। तो इसका कारण क्या होता है, ये प्लेटलेट्स होता है, ठीक है। अगर ये प्लेटलेट्स नहीं होता तो हमारा रक्त जो है रुकता नहीं, बहता जाता बहता जाता और हमारा जो है शरीर में रक्त से सार निकल जाता और हम मर जाते हैं, ठीक है। तो प्लेटलेट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है रक्त के थक्का जमाने में। ये ऑब्जेक्टिव में आता है कि रक्त के थक्का जमाने में कौन सहायक होता है, यानी रक्त को थक्का बनाने में कौन सहायक होता है, तो प्लेटलेट्स होता है, ठीक है। तो ये तो हो गए ठोस अवयव। अब द्रव्य अवयव में क्या होता है, प्लाज्मा, ठीक है। यह पीले रंग का तरल पदार्थ होता है और इसमें 90% क्या होता है, जल होता है, 7% प्रोटीन तथा शेष अन्य कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ विद्यमान होते हैं, ठीक है, जैसे यूरिया हो गया। तो इसमें उपस्थित प्रोटीन को प्लाज्मा प्रोटीन भी कहा जाता है, ठीक है। इसमें उपस्थित प्रोटीन को प्लाज्मा प्रोटीन, यहाँ पे प्रो आएगा, ठीक है, प्लाज्मा प्रोटीन कहते हैं। जैसे एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन, ठीक है, ये सारे क्या होते हैं, द्रव्य अवयव यानी कि प्लाज्मा का नाम होता है, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर एक और है कि रक्त का कार्य क्या होता है। तो रक्त के देखो निम्नलिखित कार्य हैं। पहला कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का संवहन करना यानी परिवहन करना, ठीक है। दूसरा, यह पोषक पदार्थों एवं हार्मोन का भी परिवहन करता है, ठीक है। हमारे शरीर से जो हार्मोन निकलते हैं या फिर पोषक पदार्थ हो गया जैसे विटामिन हो गया, मिनरल्स हो गया, तो इन सब का क्या करता है, संवहन करता है। यह शरीर के तापमान को शरीर के अनुरूप बनाए रखता है, ठीक है। शरीर के तापमान को मेंटेन करने में भी रक्त की बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। उसके बाद यह संक्रामक रोगों से शरीर की सुरक्षा प्रदान करता है। तो इस तरीके से चार लिख लोगे बहुत होता है। तीन नंबर का आता है रक्त का कार्य, ठीक है। तो तीन नंबर के लिए तीन से चार पॉइंट बहुत होता है, ठीक है। तो इतना आप समझ गए होंगे, ठीक है, कि रक्त क्या होता है और इसके विभिन्न अवयव क्या होते हैं और रक्त के कार्य क्या होता है, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये तो बीवीआई है, dhamni aur shira me antar लिखें, ठीक है। तो dhamni aur shira में निम्नलिखित अंतर होता है। क्या होता है कि धमनी क्या होता है, यह शुद्ध रक्त को हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक ले जाता है, ठीक है। जो शुद्ध रक्त है यानी ऑक्सीजन के साथ जो मिला हुआ रक्त है उसको हृदय से शरीर के विभिन्न अंग के विभिन्न कोशिकाओं तक पहुंचाता है, जबकि ठीक इसका उल्टा काम शिरा करता है। यह अशुद्ध रक्त को शरीर के विभिन्न अंगों से एकत्र करके वापस हृदय तक लाती है। लेकिन इसमें अपवाद है, इसमें फुफ्फुस धमनी हो जाएगा और इसमें फुफ्फुस शिरा हो जाएगा, ठीक है। तो फुफ्फुस धमनी और फुफ्फुस शिरा ये अपवाद में है, ठीक है। समझ में आ गई ये पॉइंट। धमनी का काम होता है, धमनी देखो मोटी होती है, ठीक है। यह हृदय से पंपिंग करके शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाता है, ये बहुत हाई प्रेशर का होता है, ठीक है। जबकि शिरा जो होता है पतले होते हैं, ये हरे कलर का आपको दिख जाएगा, नीले कलर का शरीर में, लेकिन धमनी जो होता है मोटा होता है। तो शिरा जो होता है शरीर के विभिन्न अंगों तक, विभिन्न अंगों से बिना ऑक्सीजन वाला यानी कार्बन डाइऑक्साइड से मिश्रित रक्त को हृदय तक वापस लाता है, यानी कि अशुद्ध रक्त को वापस लाता है। उसके बाद धमनी की जो भित्ति होती है मोटी होती है और अधिक लचीली होती है, ठीक है, जबकि शिराएं की भित्ति कम मोटी और कम लचीली होती है। यानी ये धमनी जो होता है बहुत मोटा होता है, शिरा जो होता है पतला होता है। धमनी अगर किसी वजह से कट जाए तो इसमें बहुत सारे रक्त जो है निकल सकते हैं, ठीक है, जबकि शिरा में जो है तो इससे रक्त कम निकलता है, ठीक है। तो अगला है कि इसमें वल्व नहीं होते, ठीक है, वल्व, वल्व का मतलब इसमें कोई रुकावट नहीं होता, ठीक है। जैसे आपने वाशर का नाम सुना होगा ना, वाशर जो होते हैं नलके वगैरह में लगाए जाते हैं, तो क्या करता है कि वो रोकने का काम करता है। बल्ब का बल्ब होता है जो कि पानी को ठहराव देता है, लेकिन धमनी में ऐसा ठहराव नहीं पाया जाता और डायरेक्ट जो है पंपिंग के थ्रू, क्योंकि इसका प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है तो ठहराव की ज़रूरत ही नहीं है, नहीं तो हार्ट अटैक आ जाएगा। तो ये पंपिंग क्योंकि हाई प्रेशर में करता है धमनी, इसलिए इसमें बल्ब नहीं होते, जबकि शिरा में क्या होते हैं, बल्ब पाए जाते हैं, ठीक है, इसमें ठहराव होता है, ठीक है। और चौथा होता है कि ये सतही नहीं होते, ठीक है, ये ऊतकों के नीचे पाई जाती हैं, मतलब ये अंदर गहराइयों में शरीर के अंदर में होता है, जबकि त्वचा के नीचे आपको आसानी से नज़र आ जाएंगी, ठीक है। तो ये dhamni aur shira के बारे में अंतर था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट प्रश्न है बहुत इंपॉर्टेंट, हृदय क्या है, मानव हृदय के स्वच्छ नामांकित चित्र बनाना है, ठीक है। तो देखो हृदय पेशियों से बना हुआ एक पंप है, ठीक है, पंपिंग करता है जो शुद्ध रुधिर को पूरे शरीर में भेजता है और शरीर के अंगों से खींचकर फेफड़ों तथा गुर्दों से शुद्ध होने के लिए भेजता है, ठीक है। और शरीर के अंगों से क्या करता है कि अशुद्ध रक्त जो है ना, यहाँ पे अशुद्ध रक्त आएगा, ठीक है, यहाँ पे अशुद्ध रक्त छूट गया है, खींचकर और फेफड़ों तथा गुर्दों से शुद्ध होने के लिए भेजता है, ठीक है। और ये हृदय का नामांकित चित्र है, ये प्यार मोहब्बत वाला चित्र है, ठीक है, ये जो प्यार मोहब्बत वाला बनाते हैं, प्यार मोहब्बत वाला चित्र है, और ये रियल का चित्र है। इस तरीके का आर्ट होता है। इसमें ये जो होते हैं महाधमनी होते हैं, इसके बाद ये महाशिरा होता है, ठीक है, ये फुफ्फुस धमनियाँ कहलाती हैं। इधर के साइड वाला क्या होता है कि ये दायां भाग होता है जिसमें सबसे ऊपर आलिंद होता है, दायां आलिंद, ठीक है, और इसके नीचे वाला पार्ट होता है दायां निलय। ये मेन ध्यान रखने वाली बात है, आलिंद, निलय, महाधमनी, फुफ्फुस धमनियाँ, फुफ्फुस शिराएँ, ठीक है, और ये बायां आलिंद हो गया ऊपर वाला और नीचे वाला बायां निलय, ठीक है। ये बीच में विभाजिका होता है, यानी कि ये क्या करता है, विभाजित करता है शुद्ध और अशुद्ध रक्त के दो अलग अलग निलय पार्ट को, ठीक है। तो ये आप फिगर को ध्यान रखना, इसको बना के प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि एग्जाम में आता है मानव हृदय का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाए, ठीक है, सिंपल सा है, ठीक है। और जिस प्रकार से वीडियो में देख रहे होगे किस तरीके से मानव हृदय कार्य कर रहा है, पंपिंग करता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि रक्त दाब क्या है। रक्त दाब यानी कि ब्लड प्रेशर, इसको इंग्लिश में कहते हैं ना बीपी।
एक समान व्यक्ति में रक्त दाब का मान कितना होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों रक्त दाब क्या होता है कि रुधिर वाहिकाओं की भित्ति के विरुद्ध जो दाब कार्य करता है ना, उसे रक्त दाब कहते हैं। हृदय से जब रक्त पंपिंग होता है और शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचता है तो क्या होता है, दबाव के कारण ही तो पहुंचता है ना, ठीक है। और वापस आता भी है तो दबाव के साथ ही तो आएगा ना, बिना प्रेशर के तो जैसे पानी अगर आप पाइप में भर रहे हो, प्रेशर ही नहीं होगा तो आगे नहीं जा सकता, ठीक है। तो प्रेशर होगा तभी तो आगे जाएगा ना। बस वही प्रेशर जो होता है ना रुधिर वाहिकाओं का, रुधिर वाहिका मतलब नसों का, उसी को हम रक्त दाब कहते हैं। और जो सामान्य मनुष्य होता है, ठीक है, स्वस्थ मनुष्य, उसका जो रक्त दाब होता है 120 बाई अस्सी एम एम होता है, ठीक है, एच जी, इसको एच जी या फिर पारा कहते हैं, ठीक है, वन ट्वेंटी अपॉन में एटी एम एम एच जी होता है, ठीक है। याद रखना, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि सामान्य मनुष्य में जो रक्त दाब होता है कितना होता है, तो वन ट्वेंटी अपॉन में एट्टी। अगर इससे अधिक होता है तो उसको हम कहते हैं कि बीपी हाई है, ठीक है, और इससे कम होता है तो क्या कहते हैं, बीपी लो है, ठीक है। इसको स्टेथोस्कोप द्वारा क्या करते हैं कि डॉक्टर शरीर के अंदर की धमनियों को सुनते हैं, जिसको आला कहते हैं ना, आला लगाते हो लोग और कान में सुनते हैं तो धमनियों की आवाज़ आती है, धक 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 धक, है ना, उस तरीके से वो सांस लेने छोड़ने के लिए कहते हैं। तो उससे उनको बीमारी का अनुभव, मतलब डॉक्टर है तो उनको अनुभव हो जाता है कि हाँ ये जो है बीमार है और कितना बीमार है, ठीक है। और रक्तदाब जो होता है धमनियों में अधिक होता है, क्योंकि आपको जैसे मालूम है कि धमनियों की जो दीवारें होती है मोटी होती है, पाइप ये मोटी होता है धमनी वाला, तो जाहिर सी बात है दबाव भी तो ज़्यादा होगा, प्रेशर ज़्यादा होगा, और शिरा में ये कम होती है, ठीक है। इसमें बल्ब भी लगा होता है, इस वजह से भी ये कम हो जाती हैं। और रक्तदाब मापने वाले यंत्र का नाम याद रखना इंपॉर्टेंट है, स्फाइगोमैनोमीटर, ठीक है, स्फाइगोमैनोमीटर, इसको ध्यान रखना, ये एग्जाम में आ जाता है। कई बार गलती से स्टेथोस्कोप लिख देते हैं तो ये गलत हो जाएगा। रक्त दाब को मापने वाले यंत्र को स्फाइगोमैनोमीटर कहा जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्पेशली ऑब्जेक्टिव के लिए ध्यान रखना। चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में हमेशा आता है और इस बार भी आने के चांस हंड्रेड परसेंट है कि मनुष्य में दोहरे रक्त परिसंचरण क्या है, व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले फिगर द्वारा समझ लो। देखो क्या होता है कि शरीर के विभिन्न अंगों से महाशिरा द्वारा अशुद्ध रक्त को कहाँ पर लाया जाता है, दायां आलिंद में, ठीक है। पहले रक्त कहाँ आता है, दायां आलिंद में, फिर दायां आलिंद से दाएं निलय में आता है और दाएं निलय से फुफ्फुस धमनी द्वारा, ठीक है, फुफ्फुस धमनी है, इसके द्वारा रक्त पहुँचता है फेफड़े में, ठीक है। यानी एक बार अशुद्ध रक्त आया हृदय में और क्या होता है कि फेफड़े में ऑक्सीजन के साथ मिलकर ये शुद्ध रक्त बन जाता है और वहाँ से फुफ्फुस शिरा क्या करता है कि इसको वापस कहाँ पे लाता है, बायां आलिंद में, ठीक है। और बायां आलिंद से फिर बाएं निलय में जाता है और बाएं निलय से ये जो महाधमनी है, महाधमनी द्वारा फिर क्या होता है कि पूरे शरीर में शुद्ध रक्त जाता है। यानी कि हृदय में दो बार रक्त आ रहा है, एक बार शुद्ध रक्त और एक बार अशुद्ध रक्त। तो यही दो बार आने की वजह से इसको क्या कहते हैं, मनुष्य में दोहरे रक्त परिसंचरण कहा जाता है। समझ में आया ना।
फिगर को अच्छे से ध्यान रखना कि महाशिरा क्या करता है कि अशुद्ध रक्त को पूरे शरीर से हृदय तक लाता है, जबकि महाधमनी शुद्ध रक्त को हृदय से पूरे शरीर तक ले जाता है। ये ध्यान रहेगा। इसके बाद जो अशुद्ध रक्त होते हैं वो दाएं आलिंद और दाएं निलय में आते हैं, जबकि शुद्ध रक्त जो होता है वो बाएं आलिंद और बाएं निलय में होता है। शुद्ध होने के लिए कहाँ पे जाता है तो फेफड़े में जाता है। और कौन ले जाता है शुद्ध होने के लिए तो फुफ्फुस धमनी। और फेफड़े से जो शुद्ध रक्त होते हैं वो फुफ्फुस शिरा के द्वारा फिर से हृदय में आते हैं। इतनी बात समझ में आ गई ना, इसको ध्यान रखना, ठीक है। अगर ये ध्यान रहेगा तो इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। तो आप इसको लिखोगे कैसे, सिंपल सी भाषा में मैंने आपको फिगर द्वारा समझा दिया, बस वही बात को बिल्कुल एज इट इज़ लिख देना है। कैसे कि मानव हृदय शरीर के सभी भागों से अशुद्ध रक्त को दो अग्र महाशिरा और एक पश्च महाशिरा द्वारा इकट्ठा कर दाएं आलिंद में लाता है, ठीक है। महाशिरा का काम होता है कि अशुद्ध रक्त को मानव शरीर से कहाँ पे लाता है, दाएं आलिंद में, और फिर उस अशुद्ध रक्त को फुफ्फुस धमनी द्वारा फेफड़ों में शुद्ध करने हेतु भेज दिया जाता है। शुद्ध करने का मतलब है उसमें ऑक्सीजन को मिलाना, कार्बन डाइऑक्साइड को हटाना, क्योंकि रक्त में क्या होता है कि कोशिकाओं से वो कार्बन डाइऑक्साइड लेके आया हुआ है, ठीक है, तो अलग हो जाता है और फिर उसमें शुद्ध रक्त यानी कि ऑक्सीजन मिलकर वो शुद्ध रक्त बन जाता है और फिर वो फुफ्फुस शिरा द्वारा बाएं आलिंद में आ जाता है। ये तो फुफ्फुस शिरा है, फुफ्फुस शिरा द्वारा बाएं आलिंद में आता है, फिर बाएं आलिंद से बाएं निलय में पहुंचता है और बाएं निलय से क्या होता है कि जहाँ पर यहाँ देखो लिखा हुआ है कि बाएं निलय में भेज दिया जाता है और बाएं निलय से शुद्ध रक्त महाधमनी द्वारा, ठीक है, ये महाधमनी है, महाधमनी द्वारा क्या किया जाता है कि पूरे शरीर में भेज दिया जाता है। शिरा जो होता है शरीर के विभिन्न अंगों से रक्त को हृदय तक लाता है और धमनी जो होता है हृदय से काफ़ी प्रेशराइज के साथ, प्रेशर के साथ पूरे शरीर तक पहुंचाता है, ठीक है। dhamni aur shira में हमने अंतर पढ़ा था तो उसको भी ध्यान रखना। तो फिर शरीर में भेज दिया जाता है। इस प्रकार शरीर में रक्त संवहन के एक चक्र को पूरा करने में हृदय से दो बार गुजरना पड़ता है। पढ़ रहा है ना, एक बार तो अशुद्ध रक्त आया हृदय में, फिर शुद्ध होकर वापस हृदय में आया, तो दो बार आ गया ना रक्त। इसी वजह से क्या कहते हैं इसको मनुष्य में दोहरा रक्त परिसंचरण कहा जाता है, ठीक है। समझ में आ गया ना, लिख लोगे ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार इसको समझ लेना, लिख लेना कॉपी पे और याद कर लेना। तो इस प्रक्रिया में हृदय जो है शुद्ध और अशुद्ध रक्त को मिश्रित नहीं होने देता, यानी कि ये क्या होता है कि मिश्रित यहाँ पे होता ही नहीं है, दोनों अलग होता है, क्योंकि ये जो विभाजक यहाँ पे होता है, डिवाइडर होता है, ठीक है, जो कभी मिलने ही नहीं देता इनको, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों लसिका किसे कहते हैं, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, ठीक है, और इसका आंसर आप लिखोगे लसिका एक तरल ऊतक है जो रुधिर प्लाज्मा की तरह ही होता है, लेकिन इसमें अल्प मात्रा में प्रोटीन होता है, ठीक है। लसिका वहन करने में सहायता करता है, वहन करने यानी कि संवहन में, यानी कि जो पदार्थ होते हैं, आवश्यक पदार्थ होता है वो ले जाने में मदद करता है, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
नेक्स्ट प्रश्न है कि padpo me parivahan किसके द्वारा होता है, जाइलम और फ्लोएम में क्या अंतर है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्पेशली जाइलम और फ्लोएम से रिलेटेड। तो दोस्तों padpo me parivahan इन्हीं के द्वारा होता है। किसके द्वारा, जाइलम और फ्लोएम के द्वारा, ठीक है। पादपों में मुख्य रूप से जो परिवहन होता है जाइलम और फ्लोएम के द्वारा ही होता है। इसमें अंतर क्या लिखेंगे, जाइलम। जाइलम क्या करता है कि मृदा से जल और खनिज लवणों को वहन करता है, यानी कि मिट्टी से जल और खनिज लवणों को पत्तियों तक पहुंचाता है। और फ्लोएम मतलब फ्लो करना, यानी कि फैलाना। तो फ्लोएम का काम होता है कि पत्तियों ने जो भोजन बनाया ना, पत्तियों द्वारा बनाए गए उत्पाद अर्थात भोजन को पौधों के अन्य भागों तक पहुंचाने का काम करता है फ्लोएम। समझ में आ गया ना। जाइलम जड़ों के द्वारा जल और खनिज लवण को जो है पत्तियों तक पहुंचाता है, और फ्लोएम का काम होता है कि पत्तियों ने जो भोजन बनाया प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के दौरान उसको वापस कहाँ ले जाएगा, पौधों के विभिन्न भागों तक, ठीक है। अब जाइलम क्योंकि इसका काम होता है जल और खनिज लवण को पत्तियों तक पहुंचाना, इसलिए सिर्फ ये ऊपर की ओर ही गति करता है, ठीक है। जबकि फ्लोएम सभी ओर, चाहे ऊपर हो चाहे नीचे, क्योंकि जो भोजन बनता है पत्तियों द्वारा तो पत्तियों से नीचे नीचे वाले भाग भी उसको आना है और तना के फलस्वरूप उसको ऊपर भी जाना है, मतलब जहाँ तक वो पहुँचा सके शरीर के विभिन्न अंगों तक उसका पहुँचाना काम होता है। इसलिए ये ध्यान रखना कि जाइलम जो है सिर्फ ऊपर की ओर गति करता है, जबकि फ्लोएम की जो कोशिकाएं होती हैं ऊपर और नीचे दोनों तरफ की होती हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लेना। नेक्स्ट प्रश्न है, स्तनधारी और पक्षियों में ऑक्सीजनित और विऑक्सीजनित रुधिर को अलग करना क्यों आवश्यक है। ऑक्सीजनित मतलब जो ऑक्सीजन के साथ है, और विऑक्सीजनित मतलब जो बिना ऑक्सीजन का, यानी कि उसमें कार्बन डाइऑक्साइड मिला है, यानी कि शुद्ध और अशुद्ध रक्त कह सकते हो। ये अलग करना क्यों आवश्यक है, तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि शुद्ध रक्त अगर मान चलो कि अगर अलग अलग नहीं रखेंगे, ठीक है, तो कोशिका को मालूम कैसे चलेगा कि कौन ऑक्सीजन वाला है और कौन बिना ऑक्सीजन वाला है, है ना। तो इस वजह से स्तनधारी और पक्षियों में जो है ये अलग करना आवश्यक है। तो इसको किस प्रकार से लिखेंगे कि स्तनधारी और पक्षियों का विभिन्न कार्यों के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है तथा ऊर्जा इन जीवों के शरीर के तापक्रम को भी बनाए रखने के लिए आवश्यक होती है। ऑक्सीजनित तथा विऑक्सीजनित रुधिर अलग अलग रहने पर शरीर को उच्च दक्षतापूर्ण ऑक्सीजन उपलब्ध कर होती है, है ना। अगर ऑक्सीजनित रक्त होगा, रुधिर होगा, तो कोशिका को मालूम रहेगा, है ना, तो प्रॉपर यूज करेगा उसका, ग्लूकोज का अच्छे से दहन होगा, तो अच्छी ऊर्जा प्राप्त होगी, ठीक है। और उससे हम अपने शारीरिक तापक्रम को भी मेंटेन रखेंगे, साथ में ऊर्जा प्राप्त होगी तो उससे कार्य भी कर पाएंगे। यही कारण है कि स्तनधारी और पक्षियों में ऑक्सीजनित और विऑक्सीजनित रुधिर को अलग करना आवश्यक है, ठीक है। या जैसे मान चलो कि हम कई बार होता है ना कि कोई सामान को अगर अच्छा है तो उसको अलग कर लेते हैं, जो वेस्टेज है ख़राब है उसको अलग कर लेते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि हमें अगर ज़रूरत है किसी अच्छी चीज़ की तो हम आसानी से हम हमें ढूंढना नहीं पड़ेगा, ठीक है, जल्दी से हमें मिल जाएगा और उसका हम उपयोग कर लेंगे। उस तरीके से अगर ऑक्सीजन सहित अगर रुधिर होगा तो कोशिकाओं को मालूम होगा कि यार ये तो हमारा दोस्ती है, ऑक्सीजन वाला ही है, ये तो हमारे लिए आया है, इसका पूरा भरपूर उपयोग करो, उपयोग करेगा, ऊर्जा देगा।
जबकि कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि बी ऑक्सीजनित वाला जो रक्त होगा उसको छोड़ देगा कि जाओ तुम शुद्ध होके आओ, ठीक है। तो ये प्रक्रिया होना बहुत आवश्यक है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का अंतिम प्रश्न। आई होप कि आपको ये जो है टॉपिक आज का संवहन, चाहे मानव में हो चाहे पादप में हो, अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक बार हम रिव्यू कर लेते हैं कौन कौन से प्रश्नों के आंसर हमने किया है, इसको अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। एग्जाम में इसमें से जरूर क्वेश्चन आएंगे। तो हमने क्या क्या पढ़ा कि मानव संवहन तंत्र किसे कहते हैं, मानव संवहन तंत्र के मुख्य घटक पढ़े थे, है ना, हृदय पढ़ा था, धमनी शिरा पढ़े थे, रक्त के बारे में पढ़े थे, है ना। इसके बाद रक्त और रुधिर किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा पढ़े थे, इसके विभिन्न अवयव जैसे हमने W B C, R B C और प्लेटलेट्स, प्लाज्मा, ये सारा हमने पढ़ा था। रक्त के कार्य भी पढ़े थे, है ना। धमनी और शिरा में क्या अंतर है याद हो गया होगा। हृदय और हृदय के जो स्वच्छ चित्र हमने बनाया मानव हृदय का, ठीक है। रक्तदाब के बारे में हमने पढ़ लिया, एक सौ बीस अपॉन में अस्सी एम एम एच जी होना चाहिए, ठीक है। मनुष्य में दोहरा रक्त परिसंचरण अच्छे से आपको समझा दिया है, आई होप आपको याद हो गया होगा। हृदय में दो बार रक्त आता है, एक बार अशुद्ध और एक बार शुद्ध रक्त, इस वजह से दोहरा रक्त परिसंचरण कहा जाता है, ठीक है। लसिका के बारे में आपको बता दिया, पादप में परिवहन किसके द्वारा होता है, jailam floyam mein antar बता दिया, और स्तनधारी और पक्षियों में ऑक्सीजनित और बेऑक्सीजनित रुधिर को अलग करना क्यों आवश्यक है, हमने पढ़ लिया, ठीक है। तो आई होप आपने ये अच्छे से समझा होगा। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, इसका अंतिम पार्ट होगा जो कि उत्सर्जन होगा, मानव में उत्सर्जन किस प्रकार से होता है उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हम उस पार्ट में पढ़ने वाले हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद।